नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल वास्वानी है। दोस्तों, कल मेरा कफी करीबी दोस्त, मेरा सत्संगी भाई भी इसी कोरोना में एडमेट था सिविल हॉस्पिटल में और नहीं बच पाया। तो कल सिविल हॉस्पिटल से फोन आया था, उन्होंने बुलाया था कि आके डैट बोडी लेके जाए। दोस्तों, सिविल हॉस्पिटल में नीचे अंडरग्राउन में डैट बोडी काफी सारी लाशें पड़ी थी, वहाँ पर लेने गए। दोस्तों, कुछ सेवा भाव लोग सेवा कर रहे थे, डैट बोडी निकाल रहे थे और हमें दे रहे थे, उपर एम्बुलेंस तक उठा उठा के आ रहे थे। एम्बुलेंस से सूरत में जांगिरपुरा में कुरुक शेत्र है, शम्शन, वहाँ पर तकरीबन आठ से दस लोग सेवा कर रहे थे, सेविल हॉस्पिटल में तकरीबन दस से बारा लोग सेवा कर रहे थे, जानकारी के लिए इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं भी कल खु चाक हो गया, सबके सब मुसलिम्स थे, मुसलिम्स ये अमारे हिंदोस्तानी में हमारे इंडियन्स जो हमारे हिंदोस्तान की एक शान बान सेवा करके ख़ड़े हैं, निशुल्क, निश्वार्थ सेवा, ऐसे कोविड में जो लोग बिचारे मर रहे हैं, उन लाशों को उठा रहे हैं, परिवार वालों को दिखा रहे हैं, किसी को चहरा देखना है, तो वहां दिखा रहे हैं, वहां से समशान काट पे लेके जा रहे हैं, वहां पर सिवा रखे हैं, उनको खत्रा नहीं है कोविड ल याद करें और याद रखें कि देखो जब सब अच्छा हो जायागा ना तो इस जो हमारी कौम है हिंदु-मुस्लिम सिख्ष इसाई जो इतने सालों से हमारे हिंदुस्तान हमारे इंडिया बना हुआ है तो बाद में सब नॉर्मल होने के बाद एक दूसरे को गालिया नहीं द ड्खें जाके देखिए कि किस हालत में वो लोग उठा रहे हैं डे रहें समशान गाट में सेवाई कर रहे हैं सलाम है उन लोगों को उनके संसकारों को कि वो लोग यहां पर आ आके सेवा कर रहे हैं रिली सलाम है तीट्य थैंक यु झाल